आज अजादी के दिन हम आपको नेताओं के बारे में बताते हैं देखिए दो किसम के नेता होते हैं एक देता है एक पाता है एक देश को लूट के खाता है एक देश पे जान लुटाता है एक मरा तो नाम और निशा ही नहीं एक यादगार बन जाता है जैसे कि हमारे मोधी ज प्रवाद के नहीं नहीं था कि हमें किसे दिन भारत की पवित्र संसद में बैठने का मोका मिलेगा लेकिन अब यहां बैठने का सुभाग्य मिला ही है तो फिर हम भी यह कहते हैं कि भगवान करे मेरे देश के सब नेता ही बन जाएं ऐसे थोड़े से लाल बहदूरो थोड़े से हो मोडी जैसे राम نہ करे मेरे देश को जनता को भी ले डूबे वोट लिया और किसक गया जब कुर्सी पर चिपक गया तो पिर उस Nicolas एक ऐसी किताब जिसमें ये भविश्यवानी की गई है कि चीन 13 मुस्लिम देशों के साथ मिलके भारत पे हमला कर देगा और एक तीसरा महा युद्ध 6 साल 6 महीने तक चलेगा जिसमें भारत की जीत होगी और भारत दुनिया पर राज करने लगेगा कौन सी है किताब आईए जानते हैं दरसल इस भविश्यवानी करने वाली किताब का नाम है भविश्य मलिका जिसे चोदमी से पंदरमी सदी के बीच संत अच्युता नंद जी ने लिखा था इस किताब के नुसार साल 2024 में जब शनी मीन राशी में प्रवेश करेगा तब से ले में मुझूद जगनात मंदिर की सीडियों तक पानी आ जाएगा यही नहीं इस किताब में ये तक लिखा गया है कि इस मायुद के विनाश के बाद भगवान कलकी भारत के संभालपूर नाम के गाम में प्रकट होंगे इन सब बातों पर विश्वास करना आपके हाथ में हम स साल 1989 की जब उतर प्रदेश के उस रहार पुलिस स्टेशन में फटे पुराने कपड़े पहन कर एक किसान अपने बैल के खो जाने की शिकायत लेकर आया था लेकिन वहां के पुलिस इंस्पेक्टर ने उस किसान से शिकायत दर्ज करवाने के लिए रिश्वत मांग ली बड लेकिन उस किसान के दस्तकत देखने के बाद उस पुलिस वाले के पैरों तले जमीन खिसक गई और पूरे पुलिस स्टेशन में हड़कम को मच गया क्यूकि उस कागज पर किसी और के नहीं बलकि उस समय के प्रधान मंत्री चोधरी चरन सिंग जी के दस्तकत थे और वो किस प्रधान कोई और नहीं बलकि खुद देश के प्रधान मंत्री थे और उसी दिन प्रधान मंत्री चोधरी चरन सिंग जी ने उस रिश्वत कोर पुलिस वाले के साथ-साथ पूरे पुलिस स्टेशन को ही सस्पेंट कर दिया था